दोस्तों जो हमारा S M P S supply आता है, यानी कि dd free dish का, आप देखे होंगे कि हमारा जो dd free dish होता है उसमें हमारा सप्लाई लगा रहता है, S M P S supply. दोस्तों इसको पावर सप्लाई भी कहते हैं और S M P S supply. तो इसमें कुछ आने वाले फॉल्ट्स के बारे में आपको बताएंगे कि इसमें हमारा क्या क्या फॉल्ट आ सकता है। तो मेरे पास से देख सकते हैं एक dd free dish का S M P S supply है। तो इसको दोस्तों मल्टीमीटर से चेक करके आपको दिखाएंगे कि आप कैसे दोस्तों इसको नॉर्मली चेक कर सकते हैं कि इसमें ज़्यादातर फॉल्ट क्या आ सकता है। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि इसमें क्या क्या फॉल्ट आ सकते हैं। तो दोस्तों एक हमको मल्टीमीटर चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आप एक मल्टीमीटर ले लीजिए और मल्टीमीटर को क्या है दोस्तों कि आपको कंटिन्यूटी पर सेट करना है। दोस्तों यही हमारा रेंज होता है चेक करने के लिए। तो दोस्तों ज़्यादातर कंटिन्यूटी का प्रयोग होता है चेक करने के लिए। तो यहाँ पर जैसे बजर के रेंज में हम सेट कर लिए हैं, जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं। और यहाँ पर जो इसका प्रूफ है, यहाँ पर देखिए हमारा कुछ बीपिंग का साउंड आ रहा है, बीप का। तो कैसे चेक करना है, सबसे पहले एस एम पी एस में हम आते हैं फ्यूज के बारे में। दोस्तों फ्यूज यहाँ पर हमारा लगा है, यहाँ पर आप देखिए हमारा फ्यूज है। तो दोस्तों फ्यूज का जो प्रूफ है यहाँ पर है, ये हमारा पॉइंट और ये पॉइंट, यहाँ पर फ्यूज है। सबसे पहले इस फ्यूज को चेक करना है कि दोस्तों जो हमारा फ्यूज है वो सही है कि ख़राब है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले फ्यूज को चेक करते हैं। तो यहाँ पर आपको दोनों प्रूफ लगाना है, अगर दोस्तों सही रहेगा तो हमारा कंटिन्यूटी आएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा फ्यूज जो है इस पर कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले हम फ्यूज को खोल कर देखते हैं कि जो हमारा फ्यूज है दोस्तों कैसा है। तो डाउट है दोस्तों कि हमारा फ्यूज जल चुका है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो हमारा फ्यूज है दोस्तों, ये देखिए हमारा जल चुका है फ्यूज। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा जो फ्यूज है ये ख़राब हो चु-, हो चुका है दोस्तों। यहाँ पर देखिए जल चुका है पूरी तरह से। इसके बाद आते हैं डायोड पर। आप डायोड कैसे चेक कर सकते हैं दोस्तों? डायोड हमारा जो रहता है एक तरफ रेटिंग बताता है और एक तरफ नहीं बताता है, यानी कि वन साइड हमारा रीडिंग आता है। तो चलिए दोस्तों हम चेक करते हैं। दोस्तों जो हमारा पावर सप्लाई होता है इसमें दो पार्ट रहता है, यानी कि जो हमारा एस एम ट्रांसफार्मर है, यहाँ पर देख सकते हैं एस एम ट्रांसफार्मर है। तो इसके पहले हमारा ये प्राइमरी सेक्शन होता है और जो इसके बाद जो हमारा है ये सेकेंडरी सेक्शन। तो सेकेंडरी सेक्शन में क्या होता है कि हमारा डीसी वोल्टेज आता है और प्राइमरी सेक्शन का मतलब हमारा एसी है। तो यहाँ पर एसी का सब हमारा कंपोनेंट है और यहाँ पर हमारा डीसी है। दोस्तों यहाँ पर हमारा एसी डायोड लगा है और यहाँ पर हमारा डीसी डायोड लगा है। दोस्तों यह डायोड क्या है कि हमारा सिग्नल को फास्ट करने के लिए लगा रहता है डीसी डायोड। तो चलिए इस डायोड को जो हमारा एसी डायोड है यानी प्राइमरी सेक्शन, यहाँ पर देखिए हमारा जो यहाँ पर कुछ कटा है ना, तो यहाँ पर देखिए ये हमारा जो सिस्टम है यहाँ पर इस ये वाला भाग ये हमारा प्राइमरी सेक्शन है। तो सबसे पहले डायोड को चेक करते हैं। डायोड में आपको दोस्तों बता दिए कि हमारा एक तरफ रीडिंग आता है और एक तरफ रीडिंग नहीं आता है। तो चलिए दोस्तों डायोड को चेक करके आपको दिखाते हैं। तो डायोड का जो दोस्तों यहाँ पर प्रिंट है, यहाँ पर देखिए ये हमारा एक लाइन यहाँ पर डायोड है और यहाँ पर तो डायोड का तो एक एक डायोड हम आपको चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा दोस्तों ये डायोड एक तरफ रीडिंग बता रहा है, अगर प्रोब को हम उल्टा करते हैं तो यहाँ पर हमको रीडिंग नहीं मिलना चाहिए।
तो देखिए हमारा कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये वाला हमारा डायोड सही है। अब इसके बाद दूसरा देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा कंटिन्यूटी आ रहा है और यहाँ पर जीरो जीरो शो हो रहा है। अब उल्टा तरफ देखते हैं, फिर भी कंटिन्यूटी आ रहा है, इसका मतलब हमारा यह डायोड दोस्तों ख़राब है। इसके बाद तीसरा नंबर पर देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए कोई रीडिंग नहीं आ रहा है, प्रोब को उल्टा करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारा रीडिंग आ रहा है, इसका मतलब ये वाला हमारा डायोड सही है। इसके बाद चौथा देखते हैं। तो इसमें भी दोस्तों रीडिंग आ रहा है 500 करीब में और एक तरफ नहीं आ रहा है। दोस्तों इसमें क्या है कि हमारा ये वाला डायोड ख़राब है, यानी कि दूसरा नंबर वाला यहाँ पर ये डायोड क्या है कि हमारा फुल शॉर्ट हो गया है। यहाँ पर आपको फिर से दिखाने का कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा कंटिन्यूटी आ रहा है, इसका मतलब ये डायोड ख़राब है। इसके बाद हमारा कोयल आता है। कोयल दोस्तों जहाँ भी रहेगा आप कोयल को कैसे पहचानेंगे, यहाँ पर हमारा एल लिखा रहता है उसको कोयल कहते हैं। इंडक्टर कोयल होता है, फिल्टर कोयल। तो यहाँ पर इसका भी रीडिंग चेक करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये हमारा कोयल भी ख़राब है। दोस्तों कोयल हो गया है। इसके बाद कैपेसिटर देखते हैं। तो कैपेसिटर दोस्तों जो हमारी कैपेसिटर है यहाँ पर देखने से ही हमको पता चलता है कि ये ख़राब है। यहाँ पर फूला फूला सा है, यहाँ पर देख सकते हैं फट चुका है। फिर भी दोस्तों अगर आप इसको चेक करेंगे तो हमारा कुछ रीडिंग आएगा और चला जाएगा। यहाँ पर देखिए हमारा कुछ रीडिंग आ रहा है, इसका मतलब ये पूरी तरह से ख़राब नहीं है और दोस्तों ये अभी कुछ काम करेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फूल गया है, इसका मतलब ये ख़राब हो गया है। इसके बाद दोस्तों हमारा आता है कैपेसिटर, ये वाला पीएफ कैपेसिटर। तो यहाँ पर इसको भी चेक करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी हमारा शॉर्टिंग नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये भी सही है। यहाँ पर दोस्तों ये पीएफ कैपेसिटर आप जो देख रहे हैं, ये क्या होता है कि ये हमारा यहाँ पर देखिए जो हमारा प्राइमरी सेक्शन होता है और सेकेंडरी सेक्शन, इससे हमारा ज्वाइंट रहता है। यहाँ पर जो प्राइमरी सेक्शन है वो सेकेंडरी सेक्शन से ज्वाइंट रहता है। यहाँ पर देखिए अगर ये साठ हो जाएगा तो क्या है कि हमारा जो प्राइमरी सेक्शन में जो एसी वोल्ट आता है वो हमारा सेकेंडरी सेक्शन में जाने लगेगा। तो क्या है कि आपको बॉडी जो होता है, यानी यहाँ पर जो ग्राउंड होता है दोस्तों, यहाँ पर देखिए जो हमारा ये जी वाला एक ग्राउंड है यहाँ पर, इसमें क्या है कि इससे हमारा अटैच हो जाता है बॉडी में और वहाँ पर करंट लगने लगता है। तो दोस्तों अगर ये ख़राब हो जाता है तो आप बदल सकते हैं, जो हमारा लाइट का समस्या है उसमें उतरने का वो नहीं आएगा। तो यहाँ पर अगर दोस्तों कुछ भी शॉर्टिंग हो रहा है तो इसका मतलब ये हमारा जो पीएफ कैपेसिटर है वो ख़राब हो गया है। तो यहाँ पर कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, इसका मतलब ये हमारा सही है। तो ये दोस्तों ग्राउंड से हमारा जुड़ा रहता है। यहाँ पर जो हमारा पीएफ है ये दोस्तों ग्राउंड से जुड़ा रहता है। यहाँ पर जब आप देखेंगे दोस्तों ये दो नंबर का, तो यहाँ पर हमारा ग्राउंड है। तो दोस्तों ये हमारा जो पीएफ कैपेसिटर है इससे हमारा लाइट उतरने लगता है बॉडी में। अगर आप दोस्तों ये ख़राब हो जाता है तो आप इसको बदल देंगे तो ये हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाता है। इसके बाद आता है हमारा जो दोस्तों यहाँ पर प्राइमरी सेक्शन, प्राइमरी सेक्शन के बाद दोस्तों सेकेंडरी सेक्शन में, सेकेंडरी सेक्शन में हमारा ये डायोड होता है। यहाँ पर जो डायोड है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं, इस डायोड का दोस्तों काम यह होता है कि सिग्नल को फास्ट करता है। यहाँ पर जितने भी डायोड लगे हैं ये डीसी डायोड है और यह दोस्तों सिग्नल को तेज़ी से फास्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे हम इस डायोड को चेक करते हैं, सेम उसी तरह इस भी डायोड को हम चेक करते हैं। दोस्तों इसका जो है कि एक ही तरफ हमको रीडिंग मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमारा एक ही तरफ रीडिंग आ रहा है, इसका मतलब ये हमारा डायोड सही है। दोस्तों डायोड चेक करने का सेम तरीका है, एक तरफ रीडिंग आता है एक तरफ नहीं। अगर कैपेसिटर दोस्तों इसमें बात करें तो यहाँ पर जो कैपेसिटर लगे हैं इसमें भी दोस्तों अगर कोई शॉर्टिंग है तो आप उसको चेंज कर लीजिए, लेकिन देख सकते हैं एक बार रीडिंग आया और नहीं आया। यहाँ पर देखिए हमारा कोई भी शॉर्टिंग नहीं आ रहा है, यानी कि बीप का साउंड नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये कैपेसिटर सही है। यहाँ पर इसको चेक करते हैं, इसमें भी कोई शॉर्टिंग नहीं है। तो यानी कि दोस्तों आप ऐसे ही चेक कर सकते हैं, अगर आपको शॉर्टिंग आता है तो उसको बदल सकते हैं। दोस्तों सेम प्रोसेस से चेक करने का है कैपेसिटर और डायोड। दोस्तों ज़्यादातर इसमें फॉल्ट आता है फ्यूज का। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर फ्यूज देखिए जल गया है। अगर फ्यूज उड़ गया है तो इसमें हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है यानी कि वन एन जो लिखा रहता है ये हमारा एसी डायोड होता है। तो दोस्तों ये इसी में का हमारा डायोड कोई ख़राब हो जाता है तो यहाँ पर हम आपको चेक करके भी दिखा दिए कि हमारा यहाँ पर एक डायोड जो है वो शॉर्टिंग है, यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एक हमारा ये हंड्रेड के का रजिस्टेंस लगा है, यहाँ पर देख सकते हैं ये हंड्रेड के का रजिस्टेंस है, लेकिन इसमें भी हमारा कोई शॉर्टिंग नहीं है, यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। और यहाँ पर भी एक रजिस्टेंस लगा है, यहाँ पर भी हमारी जो, जो दोस्तों यहाँ पर हमारा वैल्यू कुछ शो हो रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं कुछ रीडिंग आ रहा है, इसका मतलब ये भी हमारा सही है। दोस्तों यही चेक करने का हमारा तरीका है, आप दोस्तों आसानी से चेक कर सकते हैं। ज़्यादातर दोस्तों इसमें यही सब हमारा फॉल्ट आता है, यानी कि ये हमारा इंडक्टर कोयल, और कभी-कभी दोस्तों ये हमारी आईसी दोस्तों ख़राब होती है, लेकिन ज़्यादातर कंडीशन में ये आईसी नहीं ख़राब होती है। ज़्यादातर आप देखेंगे दोस्तों ये फ्यूज प्लस जो हमारे डायोड होते हैं यही सब इस S M P S supply में ख़राब होते हैं। तो दोस्तों यही था हमारा video S M P S supply पर कि आखिर दोस्तों इसमें आने वाले छोटे-छोटे फॉल्ट के बारे में आपको दोस्तों बता दिए कि इसमें क्या-क्या फॉल्ट होते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों कि आप समझ गए होंगे कि हमारा जो S M P S supply है इसमें क्या फॉल्ट आता है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना, और दोस्तों चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो, आप अच्छे रहे दोस्तों, खुश रहें।